तो आज मैं यार laptop बताऊंगा for developers के लिए तो बही अगर आप as a developer काम कर रहे हो and अगर आप in 2021 में laptop लेना चाहते हो and अगर आपका पड़िट 40,000 है 40,000 है 40,000 से भी अगर आपका budget कम है ये वीडियो या especially मैं आपके लिए करूँ तो start करते हैं बात करते हैं बात करते हैं no.5 की no. no.5 की बात करते हैं लेकि no.5 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहते हूं जो मैं आपको laptop बताऊंगा for creators के लिए and for developers के लिए बहुत अगड़े होने वाले हम बात करते हैं no.5 की no.5 पर यार मैंने रखा है HP 14 को अगर इस laptop की बात करूँ यार मुझे बहुत ऐसे मैं सी करते हैं जिनको HP का laptop चाहिए होता है जिनको Dell का ही laptop चाहिए होता है अगर आप भी उन में से आते हो अगर आपको भी HP का ही laptop चाहिए तो HP 14 आपके लिए best deal हो जकता है अभी इसके specification की बात कर लेते हैं तो ये दो colors में देखने को मिलता है white color में silver color सौरी आता है and इसका black color देखने को भी मिल जाता है तो black color में मुझे जादा suit किया तो अगर आपने जाना है तो black color देख लेना है उसके बाद हम इसके display की बात करते हैं तो आपको 16 refresh rate के साथ इसकी display quality देखने को मिलेगी जो कि मैं average कह सकता हूँ इसकी इतनी भी display जो है वो तगड़ी नहीं होती and आ कोई भी problem नहीं आने वाली i3 जो 11th generation है सच में बहुत दगड़ा है आपने जो भी heavy software यूज़ करना है जा creator काम करना आप कर सकते हैं उसके बाद हम बात करते हैं आपको 8 GB RAM मिल जाते हैं अपर आप 16 GB तक कर सकते हैं प्लस आपको इसमें SSD ही देखने को मिलेगी SSD का benefit यह होता ह अगर आप data गरा transfer जाधा करते हो वो जल्दी हो जाता है as comparison किया है HDD के साथ एक ग्राफिक कार की बात करूं आपको integrated ग्राफिक कार देखने को मिल जाते हैं तो भी अगर आपने ऑफिस वर करना है उसके बाद भी अगर आपने college university के related आपको चाहिए अगर आपने वीडियो RAM की और आपने नहीं जाना अगर आपने कोई भी हैवी भी software यूज़ड करना है ठीक है उसके बाद operating system आपको विंटो 10 मिल जाएगी बैंटर की बात करूं आपको 7 hours का बैंटरी बैककप पर वाइड कर देता है प्राइस की बात कुरूं इसका प्राइज आपको 41 थाउड़ बात करता है नंबर फो की बात करो नंबर फो की बात करो नंबर फो की यार मैंने रखी है मैं नोटबुक 14 को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले इसका जो design है and build quality है वो बहुत तगड़ी है उसके बाद अगर आपको को काम ऐसा करते हो कि आपको typing ज्यादा करनी पड़ती है तब भी आपके लिए ये laptop perfect deal हो सकता है and इसके specification बहुत अगड़े देखने को मिल जाते हैं मैंने आपको पहले बता जिया कि इसकी display quality अच्छी मिल जाती है उसके बाद आपको i5 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ तो processor आपको तगड़ा मिल जाता है अगर आपने video editing बगारा भी करने हैं जा gaming विगारा भी करने हैं आप इस laptop पे कर सकते हो जागर आपने कोई भी हविस और यूज़ करना है आप इस laptop पे जो easily normally कर सकते हो storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल गया SSD का benefit मैंने आपको पहले बता दिया Graphic Card की बात को आपको Inter UHD Graphic देखने को मिल जाता है प्लस आपको MX350 2GB भी देखने को मिल जाता है लेकिन 2GB Graphic Card का price increase हो जाता है वो आपको मिल जाएगा 47,000 के budget में जो कि आपने budget से उपर चल जाता है ठीक है आप पुरे नी से सिस्टन की बात को आपको Windows 10 मिल जाते है आप Bantry क की बात करूं आपको 10 hours का battery backup provide कर देगा प्लस आपको 60 वाओर का fast charger देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूं इसका प्राइस भी आपको 41,000 के budget में हम माइ notebook forwarding देखने को मिल जाएगा तो बही main specification तो मैंने आपको बता दिया है हम माइ notebook forwarding के अभी minus point की भी बात कर लेते हैं तो minus point सेफ इसका ये देखने को मिलता है कि जो RAM में उसको अप अपग्रेट करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है जो कि सच में एक minus point आ जाता है इन future अगर आपको कोई software यूज करना है या अगर आपने वीडियो एक्टिंग करने है या अगर आपने gaming करने है अगर आप रएम को अपग्रेट करना चाहोगे तो वह आप नहीं कर पाओगे इस laptop का सच में एक minus point आ जाता है तो that's why मैं इसको number four पर रखा औ और कोई भी रिजन नहीं है ठीक है अगर आपको 8GB रहा है minimum है तो भाई आप इस laptop के और जा सकते हो बहुत अग्रा laptop देखने को मिल जाता है ठीक है आगे बात करते है अभी number three की number three की बात करूं number three पर यार मैंने रखा Lenovo IdeaPad Slim 3i को सबसे पहले इसको number three पर रखने का ये reason 37,000 के budget में देखने को मिल जाता 37,000 के budget में प्लस आपको इसके साथ लिंडो वो बैग भी देखने को मिल जाता जो की laptop बैग है अगर आपने अपने laptop को carry करना है आप इस जो बैग में है वो कर सकते हो प्लस भाई इसका price range बहुत सही है price range के according देखा जाए आपको specification बहुत के साथ आते processor की बातों को i3 10th generation के साथ में मिल जागा आपको 11th generation के साथ भी देखने को मिल जागा जितना आप यह करो कि इसको recording मिल जागा तो i3 अगर 10th generation के पास भी चल जादो यार वो भी processor बहुत अगड़ा मैंने link पर वाइड किया एक पर आप इसको चैपर जरूर करना बात करूँ आपको 7 hours का battery backup provide कर देता है प्राइज की बात करूँ इसका प्राइज वाको 37,000 के बज़र में Lenovo IdeaPad Slim 3i देखने को मिल जाएगा तो यह में मैंने आपको बदा दिये Lenovo IdeaPad Slim 3i के भी प्लस मैं आपको कहा देना जाता हूँ अगर आप 5% या 10% आफ ले ले लेते हो HBI card पे या SBI card पे इसका price आपको और भी सस्ता मिल जाएगा आपको 5% जो है आफ मिल जाते हैं मतलो 5000 का आपको less मिल जाएगा तो इसका budget हो जगा 32,000 के budget में end अगर मैं Lenovo Bag की बात करूँ ना उसका price आपको 2000 देखने को मिलता है तो जो कि आपके लिए ही plus point है specification भी तगड़े मिल जाते हैं उसके बाद इसका price range बहुत ज़्यादा सही है यार कई बंदे होते हैं अगर आप 40,000 भी पे नहीं कर सकते हैं आपके लिए मैं laptop ये वाला बताया है इसलिए मैं इसको रखा है number 3 पे laptop पूरा loaded अगर आपने ऐसा creator काम करना ऐसा developer काम करना आप easily normally कर सकते हैं आप 40 सही प्रवाइड कर देता है अपने customers को तो यार Lenovo brand है मैंने आपको पहले भी बता देता है अभी मैं repeat नहीं करने वाला आगे बात करते है number 2 number 2 की बात करो number 2 पर यार मैंने रखिया Asus VivaBook Ultra 15 को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले भई अगर आपको एक slim and stylish design चाहिए ये laptop आप इस specification भी आपको पूरे loaded मिल जाते हैं आपको fingerprint भी देखने को मिल जागा तो आपके लिए best deal हो जाएगी बात कर लेते हैं main specification की थोड़ा से deeply बता देता हूं तो display की बात को 15.6 inch full HD plus display मिल जाते हैं जो की 16 refresh rate के साथ आती तो मैं मैं जितने भी आपको laptop बता रहा हूँ न सभी म इतना भी आप expectant नहीं कर सकते processor की बात करूं आपको i3 11th generation के साथ मिलेगा जो की latest processor है तगड़ा processor है प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ Asus VivoBook Ultra 15 जो है वो 2020 मोडल में आपको बता रहा हूँ ठीक है ग्राफिक कार की बात करूं को integrated ग्राफिक कार मिल जाता है बैंटरी की बात करूं आपको 6-7 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता है प्राइस की बातों को 40,000 के बज़र में Asus VivoBook Ultra 15 देखने को मिल जाएगी तो बैं में स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिया Asus VivoBook Ultra 15 के भी अगर आप इस लैपटाप के और चले जाते हो ये लैपटाप भी बहुत तगड़ा हो जाता है इसके बज़र रेंज की बातों को 41,500 के बज़र तक आपको ये लैपटाप मिल जाता है आप Y3 11th generation के साथ मिल जाता है 8GB RAM में जाते हैं जिसको आप अपड़ेट कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको एक स्लेम एंड स्टाली से डिजान वगर आभी मिल जाता है तो भई अगर आपको वो चीज़ मैंटर करती है आपके लिए बहुत ज्यादा तगड़ा होने वाला असूस के और आप जा सकते हो जैसे भी आपने काम करना आजा अप इसली नॉर्मनी स्मूथली कर सकते हो कोई प्राब्लम इशुओ आपको नहीं आने वाली अगर आपने कोई हावी सॉफ्टर भी यूज़ करना आप कर सकते हो लेकिन मैं आपको सिर्फ गेमिंग के लिए इतना खास नहीं करना अगर आगे बात करते हैं number one की number one की बात करो number one पर यार मैंने रखिया Acer Inspire 5 को तो यार मैंने आपको पहले ही बता दिया था जो लिनोवो हो गया Asus हो गया and जो Acer हो गया वो बहुत सचीज परवाइड करते हैं अपने customers को प्लस इसके specification बहुत तग्रे मिल जाते हैं मैं आपको बता देना चाहते हूं अगर आपका प्लेट थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है 40,000 से तो आप इस laptop की और जा सकते हो अगर मैं इस laptop की बात को 45,000 के बज़ेट में देखने को मिल जाएगा and specification बहुत तग्रे हैं अभी बात इसके specification की तो display की बात करूँ आपको 14-inch plus display मिल जाती जो की iPads panel display प्रोसेसर की बातों को i5 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ है storage की बात को आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस आप 16GB तक upgrade कर सकते हो and मैं SSD की बात करूँ तो आपको 256 भी देखने को मिल सकती है प्राइस की बात करूँ आपको 45,000 के budget में इसर इसपायर 5 देखने को बढ़ जाएगा तो मैंने आपको बता दिये इसर इसपायर 5 के भी अगर आप extra pay कर सकते हो अब इसर लैपटाप आपके लिए perfect deal हो सकता है अगर आपका बिलिए 41,000 या 40,000 है आपके लिए Asus लैपटाप best deal हो सकते है and अगर आपका बिलिए 35,000 है तो Lenovo लैपटाप आपके लिए बहुत अगरा हो जाता है तो यार अभी मैंने आपको 35,000 होना चले के 40,000 से अपपर भी जो budget है उसके बारे में भी आपको बता दिया तो आप देख ले ना अगर मेरा reply जल्दी नहीं आता Instagram ID मेरी दी हुए वहाँ पर मैं सही कर ले ना वहाँ पर मैं reply जल्दी कर दे तो अभी मेलते नेक्स्ट वीडियो में ने वीडियो को साथ थेंक्यू